Bike rent आपको कैसे लेना है Thailand फुकेट में। दोस्तों बाइक रेंट एक बहुत ही बड़ा इंडस्ट्री है Thailand में। पूरा Thailand में आप कहीं भी जाओ आप ले सकते हो bike rent. But bike rent लेने के लिए आपको चाहिए कुछ प्रॉपर Information, आपको चाहिए कुछ प्रॉपर सिस्टम। अगर ये सिस्टम आप फॉलो करते हो तब आपको इजीली बाइक मिल जाएगा। अगर आप सिस्टम फॉलो नहीं करते हो बाइक तो आपको मिल जाएगा, बट प्रॉब्लम आपको ही फेस करना पड़ेगा। तो मेरे दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको पूरा Information देने जा रहा हूँ, क्या क्या चीज़ आपको चाहिए for taking the bike rent और कितना खर्चा पड़ता है बाइक रेंट लेने के लिए और क्या चीज़ आपको करना है, क्या चीज़ आपको नहीं करना है according to the Thailand law. तो चलिए दोस्तों पहले ये जान लेते हैं बाइक का एक दिन का रेंट कितना होता है। दोस्तों बाइक का रेंट डिफरेंट लेवल पे होता है, according to your requirement bike का रेंट होता है। अगर आप एवरेज बाइक लोगे जो इंडिया में 150 160 का जो बाइक चलता है उस बाइक का रेंट होता है 200 से 300 Thai baht, means Indian currency में कितना होता है, जस्ट आप डबल कर लो, 200 मतलब 400, 300 मतलब 600, 650 के अंदर आपको एक पूरा दिन के लिए बाइक मिल जाता है। बट पेट्रोल आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी है, पेट्रोल पंप पे जाकर आपको ही आपका सारा दिन का जो पेट्रोल कंजम्पशन, पेट्रोल आपको खरीदना पड़ता है। ये तो हो गया बाइक का खर्चे वाला पार्ट। दोस्तों अभी चलिए आपके साथ Information SHARE करता हूँ। इस इंडस्ट्री में एक बहुत बड़ा स्कैम होता है इंडियन टूरिस्टों के साथ। इंडियन टूरिस्ट के नहीं, सभी के साथ होता है जो टूरिस्ट लोग जाते हैं। क्या है वो स्कैम होता है for your bike driving permission. दोस्तों एज अ इंडियन मैं जब Thailand में गया था तो मेरे पास, मैं साथ में ले गया था मेरा खुद का ड्राइविंग लाइसेंस जो इंडिया का है। तो यूजुअली आप भी जब जाओगे तो शायद आप आपका देश का ही लाइसेंस ले जाओगे। अगर आप इंडिया से हो, अगर आप पाकिस्तान से हो, बांग्लादेश से हो, कहीं से हो, तो लोग खुद के देश का ही लाइसेंस ले जाते हैं इन जनरली। अगर आप जब ये लाइसेंस लेकर आप जाओगे मीन्स एक बाइक को रेंट में लेने के लिए, फॉर द डॉक्यूमेंटेशन वो लोग मीन्स जो बाइक जो रेंट में देते हैं वो दुकानदार आपसे आपका पासपोर्ट मीन्स आपका ओरिजिनल पासपोर्ट का ओरिजिनल कॉपी वो लोग जमा कर लेते हैं, मीन्स सबमिट कर लेते हैं। उसके एक्सचेंज में आपको आपका लाइसेंस देखकर बाइक दे देता है। तो गाइस मैं जब गया, मैं पूछा चलो यार बाइक तो अच्छा लगा मुझे भी, उस दिन में फलाना दिन में मुझको बाइक लेना था। तो लोग बहुत इंसिस्ट कर रहा था मुझको, भाई आप ये बाइक ले लो, आपके लिए तो अच्छा है, आपके लिए मैं रख दूंगा, थोड़ा सा एडवांस कर दो, मीन्स सौ सौ बाट डेढ़ सौ बाट आप एडवांस कर दो, मैं उस दिन के आपके लिए बाइक रख दूंगा। थोड़ा सा हम लोगों का प्रेशर है, मीन्स बाइक उस दिन नहीं भी मिल सकता है, ऐसे आप लोग बोलेगा। पर मैं ऐसा कोई पैसा सबमिट नहीं किया, मैंने जस्ट बोला मैं जब लूँगा तब भी मैं पैसा आपको पे करूँगा, ये बोलकर मैं चला आया। अगेन मानिए दोस्तों I was very much lucky. मैं जब रास्ते में आया, इधर उधर मैं घूम रहा था, अचानक मेरा नज़र गया दो चार पुलिस वाले एक रास्ते के साइड में रुक कर जो लोग फॉरेनर्स जो बाइक चला रहे थे, हर बाइक को वो लोग स्टॉप कर रहे थे। और स्टॉप करने के बाद वो लोग देखना चाह रहे थे हर इंटरनेशनल टूरिस्ट का इंटरनेशनल ड्राइविंग परमिट। गाइस आपका देश का जो परमिशन है, मीन्स आपका जो लाइसेंस है, वो लाइसेंस Thailand में काम नहीं आता है, आपको चाहिए आपका इंटरनेशनल ड्राइविंग परमिट, ये लाइसेंस नहीं, इसको ड्राइविंग परमिट बोला जाता है। तो इन जनरल टूरिस्ट के पास ऐसा ड्राइविंग परमिट नहीं रहता है। तो स्पॉट में वो लोग फाइन कर रहे थे वन थाउजेंड थाई बाट, एक हज़ार थाई बाट, लगभग दो हज़ार से दो हज़ार दो सौ रुपये ऑलमोस्ट इन इंडियन करेंसी। जब मैं आकर मेरे होटल में पूछा रिसेप्शन में, वो लोग ऐसे ही बोल रहे थे ये एक स्कैम है, वो लोग आपको नहीं बोलेगा। मैं जो लोग ड्राइव बाइक रेंट में देते हैं वो लोग आपको नहीं बोलेगा जो आपका जो लाइसेंस है, ये लाइसेंस मैं ये लाइसेंस लेकर अगर पकड़े जाते हो आपको फ़ाइन देना पड़ता है। वो लोग नहीं बोलेगा, आपको बाइक चिपका देगा, आप बाइक लेके घूमने निकलोगे, रास्ते में आपको पकड़ लिया जाएगा और पकड़ने के बाद आपको ऐसे फ़ाइन दिया जाएगा। आज से तीन चार साल पहले, पाँच साल पहले ऐसा रूल इतना स्ट्रिक्ट नहीं था, बट 2018 से 2019 से ये रूल बहुत ही स्ट्रिक्ट हो चुका है पूरा थाई Thailand में। देखो भाई, अगर 100 बंदे बाइक रेंट पे लेता है, उसमें से 10 15 20 बंदे अगर पकड़ में नहीं आता है, पर ये रेशियो नहीं है। बस ज़्यादातर बंदे कोई वो लोग देख कर ही समझ जाते हैं आप इंडिया से आए हो, आप फॉरेन कंट्री से आए हो, किसी दूसरे मुल्क से आए हो, और ढूंढ ढूंढ कर सिर्फ फॉरेनर को वो लोग रोकते हैं और हज़ार रुपए का फ़ाइन डाल देते हैं। ये भी उन लोग का एक सोर्स ऑफ इनकम है। तो मेरे भाई, अगर आप Thailand में घूमने जाते हो, अगर आप चाहते हो बाइक रेंट पे लेना, तो इंडियन पासपोर्ट और इंडियन आपका ड्राइविंग लाइसेंस के भरोसे सोचना भी मत बाइक को रेंट में लेने के लिए। पहले जाओ आरटीओ में, आरटीओ में जाकर अप्लाई करो for the international driving permit. कुछ पैसे लगेंगे, हज़ार से डेढ़ हज़ार रुपए लगेंगे, उसके एक्सचेंज में आपको मिल सकता है इंटरनेशनल ड्राइविंग परमिट। तो वो परमिट लेकर अगर जाओगे तो कोई दिक्कत नहीं है, you are free to ride anywhere. और एक चीज़, अगर आप पकड़े जाओगे, अगर आप दुकानदार को बोलोगे ऐसे मेरा फाइन लग गया, बट यकीन मानो वो जो बाइक रेंट देने वाले वो लोग आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेगा। और जो अगले दिन मैं थोड़ा सा क्रॉस चेक करने के लिए बाइक रेंट वाले को जाकर मैंने पूछा तो दोस्तों ऐसे ही तो लोग पुलिस लोग फाइन कर दे रहे हैं, तो इसका सोल्यूशन क्या है? वो लोग बहुत कोशिश की मुझको इंसिस्ट करने के लिए, नहीं नहीं ऐसा कुछ भी ना बात नहीं, अगर पुलिस लोग अगर आपको पूछेगा तो आप बोलना आपके पास इंडियन लाइसेंस है, Thailand में आप सिर्फ घूमने आए हो सात दिन दस दिन के लिए, वो लोग छोड़ देगा। बट हकीकत में दोस्तों ऐसा कुछ भी नहीं होता है। पुलिस वाला अगर पकड़ लेगा तो आपका हज़ार रुपये का थाई बाट आपको तो फाइन देना ही पड़ेगा। तो एक तो फाइन एक्स्ट्रा पैसा चला गया, दूसरे एक हैरासमेंट हो गया, आप वहाँ पर घूमने गए हो, एंजॉय करने के लिए गए हो, आप प्रॉब्लम फेस करने के लिए वहाँ पर नहीं गए हो। तो दोस्तों ये था पूरा इन्फॉर्मेशन बाइक रेंट का, कैसे आप ले सकते हो, क्या क्या रूल्स नॉर्म्स आपको फॉलो करना है। Hope so this video will help you for your Thailand tour plan. Video को अच्छा लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। सो दोस्तों see you in the next exciting episode.